क्रिकेट भारत में सबसे ज़्यादा पॉपुलर स्पोर्ट है। पॉपुलैरिटी के मामले में क्रिकेट के आसपास कोई भी दूसरा खेल नज़र नहीं आता है। भारत में क्रिकेट के फैंस में इतनी दीवानगी है कि फैंस कई खिलाड़ियों की पूजा तक करते हैं। लेकिन क्रिकेट इतिहास में भी कई बार ऐसे लम्हे आए हैं जो पूरे क्रिकेट जगत को शर्मसार होना पड़ा है। इस जेंटलमैन गेम पर कई बार फिक्सिंग का काला धब्बा लग चुका है। आईसीसी ने मैच फिक्सिंग को रोकने के लिए कई सारे स्टेप्स उठाए हैं, कड़े कानून भी बनाए हैं, फिर भी बुकीज मैच फिक्सिंग जैसे कारनामे करने की कोई ना कोई तरकीब निकाल ही लेते हैं। आज Sportswallah पर हम आपके लिए लाए हैं कुछ ऐसे शॉकिंग स्कैंडल्स जिनसे पूरे क्रिकेट जगत को काफी नुकसान भी हुआ था और पूरे क्रिकेट जगत को हिला के भी रख दिया था। सब कुछ विस्तार में यानी डिटेल में जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक मेरे साथ देखिए। विशाल स्वामी मेरा नाम है, Sportswallah देख रहे हैं आप। तो Cricket History का ये सबसे बड़ा फिक्सिंग स्कैंडल भारत और दक्षिण अफ्रीका के बीच हुई 2000 में सामने आया था। इसका खुलासा भारतीय पुलिस ने ही किया था। पुलिस ने बताया था कि दोनों टीमों के पाँच खिलाड़ी मैच फिक्स करने के लिए बुकियों के कांटेक्ट में थे। ये पाँच नाम बड़े ही चौंकाने वाले थे। इसमें टीम इंडिया के कैप्टन मोहम्मद अजहरुद्दीन और दक्षिण अफ्रीका के कैप्टन हैंसी क्रोनिए का नाम था। दक्षिण अफ्रीका के क्रोनिए ने स्वीकार किया कि अजहर ने उन्हें बुकी से मिलवाया था। बाद में अजहर और अजय जडेजा पर लाइफ टाइम बैन लगा दिया गया। इस फिक्सिंग की लपेट में हर्षल गिब्स, निकी बोए समेत दक्षिण अफ्रीका के कई खिलाड़ी आए थे। मोहम्मद अजहरुद्दीन ने खुद को इन आरोपों से मुक्त करने के लिए 11 साल तक लड़ाई लड़ी थी। तब जाके सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें क्लीन चिट मिली। इस लिस्ट में फिक्सिंग का दूसरा स्कैंडल आया साल 2010 में। इस स्कैंडल में पाकिस्तान के मोहम्मद आमिर, मोहम्मद आसिफ और उस समय टीम के captain Salman Butt spot fixing में उनका नाम आया था। तीनों ने मजहर मजीन नाम के बुकी से मैच में फिक्सिंग करने के लिए पैसे लिए थे। एक स्टिंग ऑपरेशन में यह सामने आया कि माजिद ने आमिर और आसिफ को सर्टन ओवरों में 9 बॉल फेंकने के लिए कहा था। सलमान बट भी इस वीडियो में थे। कई सुनवाइयों के बाद 2011 में आईसीसी ने तीनों खिलाड़ियों पर बैन लगा दिया। बट पर 10 साल, आसिफ पर 7 साल और आमिर पर 5 साल का बैन लगाया था। इस लिस्ट में शामिल तीसरे स्कैंडल के चपेट में आईपीएल आ गया था। आईपीएल की टीम राजस्थान रॉयल्स के तीन प्लेयर श्रीसंत, अंकित चौहान और अजीत चंदीला को आईपीएल मैचों में स्पॉट फिक्सिंग के आरोपों में गिरफ्तार किया गया। उनके साथ बिंदु द्वारा सिंह और मयप्पन पर स्पॉट फिक्सिंग के लिए बुकीज ने कांटेक्ट के आरोप लगाए थे, जिसके बाद मुंबई पुलिस ने दोनों को गिरफ्तार कर लिया था। राजस्थान रॉयल्स को इस मामले की जांच तक सस्पेंड कर दिया गया था। दिल्ली पुलिस ने दावा किया कि श्रीसंत और चौहान ने स्पॉट फिक्सिंग में शामिल होने की बात स्वीकार कर ली है। बीसीसीआई ने श्रीसंत और अंकित चौहान पर लाइफ टाइम बैन लगा दिया था। हालाँकि बाद में कोर्ट ने श्रीसंत के लाइफ टाइम बैन को हटाकर सिर्फ़ सात साल का कर दिया था। तो ये थे वो तीन बड़े Scandals जिन्होंने स्पोर्ट्स जगत को हिला कर रख दिया। आपको इसमें से कौन सा सबसे ज़्यादा शॉकिंग लगा? इसका जवाब आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ हमारी वीडियोस आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ इनको लाइक करिए, हमारे Sportswallah पेज को फॉलो करिए और वीडियोस को शेयर करिए।